ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लड़का होने के 10 ऐसे सटीक लक्षणों की जानकारी देने वाले हैं। अगर आपने बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो इनमें से आपको 4-5 लक्षण जरूर अपने अंदर दिखाई देंगे। दोस्तों, ये मोस्टली मतलब गर्भवती महिलाओं में दिखाई देते हैं अगर उन्होंने बेबी बॉय को कंसीव करा है। देखिए, 100% नहीं होता है, कुछ महिलाओं पर ये गलत भी साबित हो सकते हैं। तो दोस्तों, इसी को ध्यान में रखकर आपको वीडियो देखना है। सबसे पहले लक्षण की बात करें तो दोस्तों, जैसे ही आपकी प्रेगनेंसी कंसीव होती है तो सबसे पहला जो लक्षण दिखाई देता है बेबी बॉय के टाइम पे वो है आपके स्वभाव में काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलता है। यानी आपको अपना जो मूड है बार बार मतलब स्विंग करता है, बार बार आपको अपना स्वभाव में बहुत ज़्यादा चेंज देखने को मिल रहा है, बहुत जल्दी आपको गुस्सा, चिड़चिड़ापन अगर आ जाता है तो ये साइन में देखिए लड़का होने का माना जाता है। दूसरे लक्षण की बात करें तो दोस्तों, ये लक्षण भी मोस्टली गर्भवती महिलाओं में दिखाई देता है जिन्होंने बेबी बॉय को कंसीव करा है। दोस्तों, वो है अनचाहे बालों की ग्रोथ बढ़ जाना, यानी आपकी बॉडी पर, आपके फेस पर, मतलब आपके अपर लिप्स पर अगर आपको दाढ़ी मूछ दिखाई देने लग गई है, यानी हल्के हल्के आपको जो बाल है उनकी ग्रोथ आपको बहुत ज़्यादा पहले से ज़्यादा दिखाई दे रही है, आपके नोज़ के, आपके फेस पर, आपके हाथ पैरों पर अगर आपको बहुत ज़्यादा पहले के मुकाबले यानी प्रेगनेंसी से पहले और प्रेगनेंसी के बाद बहुत ज़्यादा बढ़ गई है तो ये लक्षण देखिए लड़का होने का माना जाता है। तीसरे लक्षण की बात करें तो दोस्तों, ये लक्षण बहुत ही सटीक माना जाता है। अगर आपको जैसे स्टार्टिंग के दिनों में रोटियों से, प्याज लहसुन से बहुत ज़्यादा जैसे स्मेल आ रही है, आपको उनकी मतलब स्मेल बर्दाश्त ही नहीं हो रही है, तो ये साइन भी लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको मतलब बहुत ज़्यादा फूड क्रेविंग हो रही है, मतलब बिल्कुल डिफरेंट चीज़ें खाने का मन कर जाता है, बहुत अजीब अजीब चीज़ें खाने का भी मन करता है, कईयों को मुल्तानी मिट्टी, पेंसिल, चौक, मतलब इस तरह की अगर आपको क्रेविंग हो रही है अपनी प्रेगनेंसी के दौरान तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर दोस्तों, बहुत सी गर्भवती महिलाओं में देखा गया है अगर आपको खाने में हरी मिर्च खाना ज़्यादा पसंद आता है या चावल खाना आपको ज़्यादा अच्छा लगता है तो ये साइन भी देखिए लड़का होने का माना जाता है। अगला लक्षण भी दोस्तों खाने को लेकर ही है। बहुत सी गर्भवती महिलाओं को मतलब ये लक्षण देखा गया है कि अगर आपको अपनी प्रेगनेंसी के दौरान ज़्यादातर मेल जेंडर के फल सब्जियां खाने में पसंद आती है तो ऐसा माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव करा है। वहीं पर अगर आपको फीमेल जेंडर से संबंधित मतलब सब्जियां जैसे तोरी सब की, लौकी की सब्जी, अगर इस तरह की सब्जियां और फल अगर आपको खाने का मन करता है तो ऐसा माना जाता है कि आपने एक बेबी गर्ल को कंसीव करा है। अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों। ये काफ़ी मतलब हमारे बड़े बुजुर्ग मानते हैं कि अगर गर्भवती महिला को अपने बच्चे की जो हलचल है अगर देरी से मतलब महसूस होती है काफ़ी लेट, जैसे चौथे पाँचवें महीने में या छठे महीने में अगर आपको अपने बच्चे की मूवमेंट फील होती है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। वहीं पर देरी से फील होना और कम हलचल महसूस होना, ये दोनों लक्षण देखिए बेबी बॉय होने के माने जाते हैं। वहीं पर अगर आपको थर्ड मंथ में ही अगर अपने बच्चे की मूवमेंट फील होने लग गई है और बहुत ज़्यादा आपको फील हो रही है तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, इसको भी मतलब काफ़ी हद तक लड़का होने का साइन माना जाता है। अगर आपको अपनी प्रेगनेंसी के दौरान बहुत ज़्यादा इचिंग की प्रॉब्लम हो रही है, यानी बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है आपको अपने पेट पर, ब्रेस्ट पर, मतलब नाभि पर अगर आपको बहुत ज़्यादा खुजली हो रही है, तब भी ये माना जाता है कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव करा है। इसका रीज़न ये है कि दोस्तों जब गर्भ में लड़का होता है तो आपका पेट बहुत ज़्यादा बाहर दिखाई देने लगता है, आपकी स्किन मतलब खिंचती है और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है, जिसकी वजह से आपको इचिंग की प्रॉब्लम होने लगती है। यानी जब बेबी बॉय होता है तो उसका वेट ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से आपका पेट भी बाहर ज़्यादा दिखाई देता है। अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, ये लक्षण अधिकतर गर्भवती महिलाओं में बिल्कुल सही पाया गया है। इसको आपको ध्यान से सुनना है और ध्यान से समझना है। दोस्तों सातवें, आठवें और नौवें महीने में अगर आपको अपनी जो ऊपर का हिस्सा है, यानी कमर का जो हिस्सा है, अगर आपको बहुत ज़्यादा खाली दिखाई दे रहा है, आपका पेट बहुत ज़्यादा नीचे की तरफ अगर आपको झुकाव मतलब दिख रहा है, मतलब आपके पेट की जो शेप पहले थी वो बिल्कुल शेप बदल गई है, आपको अपने निचले हिस्से में ज़्यादातर अपने मतलब पेट दिखाई दे रहा है, तो ये साइन भी लड़का होने का माना जाता है। क्योंकि अधिकतर मतलब केसेस में देखा गया है कि अगर बेबी बॉय होता है घर में तो वो बहुत जल्दी हेड डाउन पोजीशन ले लेता है और आपका ऊपरी हिस्सा यानी कमर वाला हिस्सा आपका हल्का हो जाता है पहले के मुकाबले और आपका सारा वेट पेट के निचले हिस्से में दिखाई देने लगता है। अगर आपको ये मतलब शेप अपने पेट का दिखाई देने लग गया है तो समझ लीजिए कि आपको बहुत जल्दी आपके मतलब डिलीवरी होने वाली है। इसके साथ ही दोस्तों अगर आपको मतलब जब आपका पेट बहुत ज़्यादा नीचे होने लगता है तो इस वजह से आपको बहुत ज़्यादा पेशाब की प्रॉब्लम होने लगती है, यानी बार बार पेशाब जाना, बार बार वाइट डिस्चार्ज का होना, अगर आपको ऐसा मतलब श्राप ज़्यादा होने लग गया, वाइट डिस्चार्ज ज़्यादा होने लग गया है, तो ये साइन भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। माना जाता है कि जब बेबी बॉय होता है तो बहुत जल्दी आपको ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती हैं। अगला लक्षण है दोस्तों सातवें आठवें महीने में अगर आपके कमर में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, पीठ में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है और आपको अपने इंटरनल पार्ट पर यानी आपको निचले हिस्से में अगर आपको बहुत ज़्यादा खिंचाव दर्द मतलब होने लग गया है, हल्का फुल्का शुरू हो गया है, तो ये साइन भी देखिए बेबी बॉय होने का माना जाता है। दोस्तों ये काफ़ी सारे हमने लक्षण बताए हैं, जिनमें से अगर चार पांच लक्षण भी आपसे मैच करते हैं तो आप काफ़ी हद तक तो अनुमान लगा ही सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है या बेबी गर्ल को। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर करें। आप सभी को।